हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे और आप सबकी पढ़ाई भी अच्छी चल रही होगी। तो प्यारे विद्यार्थियों, आज की इस क्लास में हम कक्षा छह और सात गणित विषय की workbook के कार्यपत्रक 41 और कार्यपत्रक 42 को सॉल्व करना सीखेंगे। प्यारे बच्चों, आपकी नवीनतम workbook के अनुसार हमने कार्यपत्रक एक से लेकर 40 तक सभी की चर्चा बहुत अच्छे से कर ली है। वो सब क्लासेस आप चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर या वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक दी हुई है, वहां से आप उन सभी क्लासेस को आराम से देख सकते हैं। चलिए क्लास हम शुरू करते हैं। कार्यपत्रक 41 में हम सीखेंगे कोणों के वर्गीकरण की समझ विकसित कर पाना। इसकी समझ, कोणों के वर्गीकरण की समझ। पहला प्रश्न है, घड़ी की सुइयों को देखकर उनके मध्य बनने वाले कोण का प्रकार आपको बताना है कि कोण न्यून कोण है, समकोण है, अधिक कोण है या सरल कोण है। देखो, न्यून कोण का मतलब क्या होता है? न्यून कोण का मतलब होता है 90 डिग्री से कम के कोण को, 90 डिग्री से कम के कोण को क्या कहते हैं? न्यून कोण। समकोण किसे कहेंगे? ठीक 90 डिग्री के कोण को हम क्या कहेंगे? समकोण कहेंगे। अधिक कोण किसे कहेंगे? तो हम कहेंगे 90 डिग्री से अधिक और 180 डिग्री से कम के कोण को, 90 डिग्री से अधिक और 180 डिग्री से कम के कोण को हम क्या कहेंगे? अधिक कोण कहेंगे। यानी 90 से तो बड़ा और 180 से छोटा, उसे हम क्या कहेंगे? अधिक कोण। 90 और 180 के बीच के कोण को हम क्या कहेंगे? अधिक कोण। सरल कोण किसे कहेंगे बच्चों? तो 180 डिग्री के कोण को हम सरल कोण कहेंगे। ठीक है, तो आपको क्या याद रखना है? न्यून कोण मतलब 90 डिग्री से कम के कोण को हम न्यून कोण कहेंगे। समकोण मतलब 90 डिग्री के कोण को हम समकोण कहेंगे। अधिक कोण यानी 90 डिग्री से ज्यादा और 180 डिग्री से कम के कोण को हम अधिक कोण कहेंगे। और सरल कोण कहेंगे 180 डिग्री के कोण को हम सरल कोण अथवा ऋजु कोण कहते हैं। देखिए पहला प्रश्न, पहले प्रश्न में कौन सा कोण बन रहा है? तो देखो बच्चों, दोनों रेखा बिल्कुल एक दूसरे के क्या है, सीधी है, लंबवत है। तो ये जो कोण बन रहा है ये है आपका समकोण। कौन सा है? समकोण, मतलब 90 डिग्री। कौन सा है? समकोण यानी कि 90 डिग्री। दूसरा कोण देखो आपको, देखो बिल्कुल 90 डिग्री कैसे बनेगा? 90 डिग्री आपका बिल्कुल सीधा बनेगा, यहां पर 90 डिग्री बनेगा। चलिए उल्टा है, एक मिनट, हाँ ये देखो, यदि मैं इसको ऐसे बनाऊं तो ये कितना बनेगा? बिल्कुल सीधा 90 डिग्री। लेकिन ये क्या है? 90 से कम है, तो 90 से कम है, इसका मतलब ये कौन सा कोण है? इसका मतलब ये न्यून कोण है।
कितना कोण है? न्यून कोण। फिर ये देखो आपका 90 डिग्री कैसा बनेगा? 90 डिग्री ऐसा सीधा बनेगा इधर, है ना, 90 डिग्री आपका ऐसा बनेगा। ये बिल्कुल सीधा बनता तो 90 डिग्री, ये 90 डिग्री से ज्यादा है, ज्यादा है इसका मतलब कौन सा कोण है? अधिक कोण। 90 डिग्री से ज्यादा यानी कि अधिक कोण। आगे देखो बिल्कुल दोनों रेखा एक दूसरे के ठीक सामने है, तो ये कौन सा कोण है? ये आपके 180 डिग्री का कोण है, यानी इसे हम क्या कहेंगे? सरल कोण। अगला देखो, अगला कौन सा कोण है? तो ये देखो अगर मैं इस तरफ बनाता ये, तो ये कौन सा होता है? 90 डिग्री। ये 90 डिग्री से कम है यानी कि कौन सा कोण होगा आपका? न्यून कोण। अगला देखो, अगला कौन सा कोण है आपका? तो अगला जो कोण है आपका वो हो जाएगा अधिक कोण। कौन सा होगा? अधिक कोण, क्योंकि ये 90 डिग्री से ज्यादा है। क्योंकि 90 डिग्री देखो कैसे बनता, 90 डिग्री बनता यहाँ पर, तो ये 90 डिग्री से ज्यादा है, इसका मतलब कौन सा कोण है? अधिक कोण। फिर देखो दोनों रेखा बिल्कुल एक दूसरे के ठीक सामने है, यानी ये 180 डिग्री है, यानी कौन सा कोण है आपका? सरल कोण। फिर देखो ये वाला कौन सा कोण है? 90 डिग्री कैसे बनता है? देखो 90 डिग्री बनता है ऐसे, तो ये 90 डिग्री से ज्यादा है, यानी कौन सा कोण है? अधिक कोण। कौन सा कोण है? अधिक कोण। अगला वाला कोण, तो ये कौन सा कोण है? देखो तो आप ध्यान से देखोगे तो ये बिल्कुल ऐसे एग्जैक्ट बन रहा है 90 डिग्री, है ना। ये देखो बिल्कुल ऐसे चौकोर बन रहा है। जब ऐसे बनता है इसका मतलब कौन सा कोण होता है? समकोण, यानी कि 90 डिग्री। कौन सा है ये? समकोण, यानी कि 90 डिग्री। आगे बात करें हम कार्यपत्रक 42 की, कोण का मापन और कोण बनाने की समझ विकसित कर पाना, कि कोण को बनाते कैसे हैं और उसका मापन कैसे करते हैं। तो कोण को मापने के लिए बच्चों हम किसका उपयोग करते हैं यहाँ पर? डिग्री का। और उसके लिए जिस यंत्र को काम में लेते हैं उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं बच्चों चांदा। क्या कहते हैं? चांदा कहते हैं या चंदा कहते हैं। देखो पहले चित्र में कोण कितना है? 70 डिग्री। कैसे पता चला? देखो यहाँ पर ये लाइन ऐसे जा रही है और ये लाइन आपकी सीधी जा रही है, तो सीधी लाइन का मतलब कितना है? 90 डिग्री। ये 90 से देखो थोड़ा सा कम है, तो यहाँ पर देखो आपको कौन सा बिंदु दिख रहा है? यहाँ पर जो लाइन दिख रही है वो दिख रही है आपको 70 डिग्री। जब हम इस भाग में देखेंगे तो हमें ऊपर वाली देखनी है, ऊपर वाली भाग में कौन सी संख्या है? 70 डिग्री। अब देखो इधर ये कौन सा है? बिल्कुल 90 के ऊपर है, यानी कि ये 90 डिग्री है। देखो बिल्कुल ये कौन सा कोण है? 90 डिग्री का, यानी कि समकोण का। अगला वाला देखो, अगले वाले में ये आपका 90 डिग्री इधर बनेगा, ये 90 से क्या है? कम है, तो 90 से कम है यानी ऊपर वाली रेखा देखनी पड़ेगी। इस वाले भाग से हम ऊपर वाले भाग देखें तो कौन सा कोण है? ये आपका 50 डिग्री का कोण है। फिर अगला देखो, यहाँ पर देखेंगे तो ये 90 डिग्री है, ये 90 डिग्री से ज़्यादा है, 90 डिग्री से ज़्यादा यानी कि यहाँ पर ऊपर वाली लाइन देखो, ये कितना है, 130 और 140 के बीच में है, यानी कि कितना है, 135 डिग्री। फिर चांदे की सहायता से आपको कोणों को माप कर उनकी माप लिखनी है। किससे मापना है, चांदे से। तो चांदे से हम मापेंगे जब इनको, तो जो पहला कोण है, देखो यहाँ पर मैं चांदा भी ला लेता हूँ, ये हमने चांदा ला लिया। अब देखो इधर लाइन के ऊपर रख दो चांदा, ये हमने लाइन के ऊपर रख दिया। तो यहाँ पर देखो आप ध्यान से कितना कोण बन रहा है, तो ये कोण बन रहा है वो है आपका 60 डिग्री। कितना है, 60 डिग्री। दूसरे चित्र में देखो आप, दूसरे चित्र में ये लाइन हम इसके ठीक ऊपर रख देंगे। अब देखो, अब ये कोण कितना बन रहा है, 110 और 120 के बीच में बन रहा है, यानी कि कितना बन रहा है, 115 डिग्री। देखो ये 110 है और ये 120 है, इन दोनों के बीच में यहाँ पर बन रहा है, तो ये कोण कितना है, 115 डिग्री का। तीसरा कोण सीधा सा दिख रहा है, ये कितने का कोण है, 90 डिग्री का, बिल्कुल सीधी लाइन बन रही है। अगला, दिए गए कोणों को चांदे की सहायता से बनाइए। पहले में कितना बनाना है, 40 डिग्री का, तो हमने ये चांदा रख दिया है। अब यहाँ से हमें कितना बनाना है, 40 डिग्री। 40 डिग्री देखो कहाँ पर बनेगा, तो ये बिल्कुल आपका बन जाएगा 40 डिग्री, ये वाला कोण है ना। ये जो कोण बनेगा अब वो कितना होगा, 40 डिग्री। दूसरे में कितना बनाना है, 75 डिग्री, तो ये 90 डिग्री है, 75 क्या होगा, थोड़ा कम होगा, आपके 70 और 80 के बीच में होगा। तो 70 और 80 के बीच में देखो यहाँ पर बन जाएगा आपका 75 डिग्री। ये वाला जो भाग होगा वो कितना होगा, 75 डिग्री। फिर है 100 डिग्री, तो 100 डिग्री क्या होगा, 90 से थोड़ा ज़्यादा होगा, तो ये हो गया आपका 90 से ज़्यादा 100 डिग्री। तो ये वाला जो भाग बन रहा है पूरा वो कितना हो जाएगा, 100 डिग्री। तो इस तरह बच्चों हमने आज की इस क्लास में आपके karya patrak 41 और karya patrak 42 दोनों को बहुत अच्छे से सॉल्व करना सीखा है। तो उम्मीद करता हूँ सभी प्यारे विद्यार्थियों को ये क्लास बहुत अच्छे समझ में आ गई होगी। तो क्लास देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। यदि आपको मेरी क्लास और ये मेहनत पसंद आई है तो फिर लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए आप सबको जय हिंद, जय भारत।